हेलो ट्रेडर, आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। तो सबसे पहले आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, कमेंट करते हैं। तो दोस्तों एक छोटा सा आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप लोग वीडियोस को देख के तो जाते हो बहुत सारे लोग, लेकिन आप उसको सब्सक्राइब नहीं करते हो। ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सिर्फ वीडियोस को देख के जाते हो। डेफिनेटली वीडियोस को सब्सक्राइब करके जाना यार, मतलब चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। और अगर वीडियोस पसंद आते हो तो डेफिनेटली लाइक करके आप मोटिवेट कर सकती हो, ठीक है, कि हाँ अच्छा बना है ऐसा। और अगर अच्छा नहीं लगता है तो डेफिनेटली डिसलाइक करके जाना, कुछ ना कुछ तो अपना रिव्यू दे के जाना मतलब, ठीक है। तो आज का जो स्टॉक रहेगा, आज सौ रुपये से नीचे का स्टॉक बतलाऊंगा, जो एक Sugar Company है, ठीक है, Sugar मैन्युफैक्चरिंग Company है, अच्छी Company है और डेफिनेटली इसको आप बाय करके चल सकते हो। बहुत बड़ी खबर ये है स्टॉक पे कि Company के लास्ट क्वार्टर में अच्छी परफॉर्मेंस थी और आगे की जो forecast है वो भी बहुत अच्छी रहने वाली है Sugar के लिए, क्योंकि आपको पता है कि विंटर सीजन आ चुका है India में ऑलमोस्ट, तो सर्दियों में चीनी की खपत ज़्यादा होती है। इसी वजह से मुझे भी लगता है कि ये स्टॉक आपको नेक्स्ट टू मंथ में आपको एक डिसेंट return दिखा सकता है। तो मैं आपके साथ शेयर करूंगा इसके P and L, share holding pattern, ठीक है, और साथ में स्टॉक का चार्ट, किस प्राइस में हमें एंट्री करनी है और किस प्राइस में हमें एग्जिट करना है। चार्ट में समझाऊंगा कि कहाँ पर वॉल्यूम क्रिएट हो रहा है और कहाँ पर हमें बेस्ट अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो बने रहो, वीडियो के अंत तक देखना, मज़ा आने वाला है। तो अब लेके चलता हूँ पहले इसके प्रॉफिट की तरफ। तो देखते हैं इसके प्रॉफिट क्या है। दोस्तों जो स्टॉक का नाम है वो Triveni Industry है। तो इसका जो एनएसई में नाम है वो Triveni के नाम से है, तो आप सर्च मार सकते हो Triveni. ये एनएसई और बीएसई दोनों में लिस्टेड Company है। इसका जो Market कैप है सत्रह सौ करोड़ के आसपास का Market कैप है। करंट प्राइस सत्तर रुपये के आसपास अभी आपको मिल रहा है, ठीक है। हाई लो इसका 88 का है और 28 का लो है इसका, ठीक। और अगर बात करूँ डिविडेंड यील्ड की, तो दोस्तों इसका डिविडेंड यील्ड भी अच्छा खासा है, ऑलमोस्ट दो परसेंट के आसपास का डिविडेंड यील्ड दिखा रहा है, जो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि इसकी जो फेस वैल्यू एक रुपये के आसपास की फेस वैल्यू है, तो फेस वैल्यू के अकॉर्डिंग डिविडेंड यील्ड बढ़िया है इसका। और क्या क्या इस, इस Company में है, तो दोस्तों Company ने हाल फिलहाल में अपना कर्जा थोड़ा कम किया है, तो एक अच्छी बात है कि Company अपना Debt फ्री कर रही है। तो डेफिनेटली फ्यूचर में अगर Company Debt फ्री होती है समहाउ, तो डेफिनेटली इसके जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। और स्टॉक का जो प्राइस है 88 का जो आपको हाई दिखा होगा, एक नए जोन में एंट्री कर देगा और 88 के ऊपर अगर क्लोजिंग कर देता है अच्छी, तो डेफिनेटली आपको सौ रुपये के टारगेट भी देखने को मिल सकते हैं। और company expected to give good quarter result, तो ये भी एक अच्छी बात है, Company की एक्सपेक्ट कर रही है कि अच्छे रिजल्ट दे सकती है फ्यूचर में। डेफिनेटली इसको ऑब्जर्व करो। आगे लेके चलता हूँ आपको उसके पी एंड एल की तरफ। तो दोस्तों क्वार्टरली रिजल्ट नहीं दिखाते हुए आपको मैं सीधा दिखाता हूँ उसके ईयरली रिजल्ट जो चौंकाने वाले हैं। देख सकते हैं मैंने मार्च दो हज़ार अठारह ये मार्च दो हज़ार अठारह और ये मार्च दो हज़ार उन्नीस और मार्च दो हज़ार बीस, और ये करंट आप बोल सकते हो इस ईयर का भी चल रहा है। तो देख सकते हो कि दोस्तों इसकी जो सेल्स में ग्रोथ देखिए दोस्तों, सेल्स में कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है। पहले तैंतीस सौ सत्तर करोड़ था, इकतीस सौ बावन करोड़ हुआ, अब चौवालीस चौवालीस सौ सैंतीस करोड़ हुआ और करंट अभी देख सकते हो सेल्स इसकी कितनी हो चुकी है, उनचास पचपन के आसपास, मतलब चार हज़ार नौ सौ पचपन करोड़ के आसपास की सेल अभी तक हो चुकी है एफ आई ट्वेंटी वन के आसपास। और अभी मेरे ख्याल से दो क्वार्टर ही चला है, मेरे ख्याल से अभी दो क्वार्टर के रिजल्ट आने बाकी है। तो नॉट प्रॉफिट अगर आप देखोगे दो हज़ार अठारह में इसको एक सौ उन्नीस करोड़ का प्रॉफिट था टोटल, और दो हज़ार उन्नीस में इसको दो सौ सोलह करोड़ का था, और दो हज़ार बीस में इसको तीन सौ पैंतीस करोड़ के आसपास था। और अभी जो चल रहा है करंट उसमें दो सौ अठानवे करोड़ का इसका ऑलरेडी हो चुका है। तो एक बहुत बड़ी बात है कि Company हर साल सौ करोड़ का प्रॉफिट इंक्रीज़ कर रही है। तो इस साल भी एक एक्सपेक्टेड लगाया जा रहा है कि ये अपना जो प्रॉफिट है चार सौ और पाँच सौ करोड़ के आसपास देने वाली है। अगर दोस्तों ऐसा हो जाता है कि 400 से 500 करोड़ के आसपास अपना प्रॉफिट शो करती है तो डेफिनेटली इसके प्राइस में इंपैक्ट पड़ने वाला है। जो 88 का हाई आपको भी बताया था, 88 का हाई ब्रेक होते ही स्टॉक एक सौ पाँच रुपये, एक सौ दस रुपये के आसपास ट्रेड करने लग जाएगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ सत्तर रुपये के आसपास आपको भी मिल रहा है तो डेफिनेटली सत्तर रुपये के आसपास इसको आप एक कर सकते हो। स्टॉप लॉस भी बतलाऊंगा, इसका टारगेट भी बतलाऊंगा कि टारगेट क्या निकल के आता है चार्ट के अकॉर्डिंग, तो आप बने रह सकते हो। दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न भी इस स्टॉक का काफ़ी अच्छा है। आ, देख सकते हो कि सिक्सटी एट परसेंट के आसपास प्रमोटर्स को होल्ड कर रहे हैं और एफ I eyes भी दो परसेंट के आसपास होल्ड कर रहे हैं और डी I eyes भी इसको थ्री परसेंट के आसपास होल्ड कर रहे हैं और जनरल पब्लिक पच्चीस परसेंट है, बहुत कम है जो कि। तो एक अच्छी बात है कि प्रमोटर्स, एफ I eyes और डी I eyes का पैसा इसमें लगा हुआ है, जो एक अच्छी बात है कि हाँ ये स्टॉक में वैल्यू है, इसलिए उन्होंने अपना पैसा इसमें इन्वेस्ट करा हुआ है। तो डेफिनेटली आप इसको रडार में रखिए।
तो दोस्तों ओवरऑल स्टोरी स्टॉक की बढ़िया है, प्रॉफिट अच्छे है और फ्यूचर ब्राइट है, टेक्निकल चार्ट भी अच्छा लग रहा है, डेफिनेटली बाय करके चल सकती हो।
अब बाय तो सत्तर रुपये में कर लेंगे हम, लेकिन मेन पॉइंट होता है कि हमें स्टॉप लॉस कितना लगाना, टारगेट क्या लगना भाई, ये बताओ हमें। स्टॉक रिकमेंडेशन है ब्रोकरेज हाउसेस की, तो एक बार वो पढ़ लेते हैं हम, वो क्या है। आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने एक प्रेस रिलीज, आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने एक पीडीएफ फाइल शेयर करी है, इसमें उन्होंने लिखा है कि Triveni Engineering का जो टारगेट रहेगा वो नब्बे रुपये के आसपास का रहेगा। ठीक है, तो नब्बे रुपये के आसपास का टारगेट उन्होंने दिया है। उन्होंने भी सिंपल यही बताया कि Company में ग्रोथ शो हो रही है, नेक्स्ट क्वार्टर अच्छा हो सकता है। इस प्राइस में उन्होंने रिकमेंड किया था, वो प्राइस था, था सिक्सटी नाइन रुपये के, लास्ट प्राइस सिक्सटी नाइन रुपये के आसपास था और करंटली स्टॉक अभी सिक्सटी नाइन से लेके सेवेंटी के बीच में ही ट्रेड कर रहा है। तो लेके चलता हूँ उसके चार्ट में, वो चार्ट में क्या नजर आता है, किस प्राइस में आपको बाय करना, स्टॉप लॉस क्या लगाना, टारगेट क्या रहेगा, एक बार चार्ट में देख लेते हैं हम। ये तो टारगेट उन्होंने दे दिया, ठीक है, लेकिन हमें भी अपना टारगेट निकालना पड़ता है ना भाई। तो यार दोस्तों देखो, मैं आपको थोड़ा चार्ट में एक्सप्लेन कर देता हूँ कि है क्या ये चार्ट। तो यार अगर आपको यहाँ पर वॉल्यूम दिख रहा होगा, ये वॉल्यूम देख सकते हो, इतना अच्छा खासा वॉल्यूम जो जनरेट हुआ है इस प्राइस के आसपास, ये वॉल्यूम ठीक है, एक सपोर्ट एरिया है इसका। ये देखो वॉल्यूम ऊपर गया, ठीक है। अब, अब ये देख सकते हो कि ये फिर ऑलमोस्ट इसका आप बोल सकते हो कि रिट्रेसमेंट अगर आप निकालोगे तो ये फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट हो चुका है, ठीक है, ये फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट ऑलमोस्ट हो चुका है।
फंडामेंटल तो मुझे बहुत अच्छे लग रहे हैं, टेक्निकल के हिसाब से भी Stock ने आप देख सकते हो कि यहाँ से ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट की रिट्रेसमेंट कर दी है। और देख सकते हो कि इसने यहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट भी लिया है, एक एक सपोर्ट इसका यहाँ पर है, दूसरा सपोर्ट इसका यहाँ पर है, ठीक है। तो एक सपोर्ट एरिया से यहाँ बनाया है अपना। डेफिनेटली इस सपोर्ट एरिया में किसी बड़े प्लेयर ने इसको बाय किया मेरे हिसाब से। आप देख सकते हो यहाँ पर इसको एक्युमुलेट भी किया गया है। एक लास्ट छः सात दिन का जो अगर आप देखोगे इसमें एक एरिया में ट्रेड कर रहा था और एक रेंज भी इसमें ब्रेकआउट हुआ है आज हाल फिलहाल में। इस कैंडल ने रेंज के उसको ब्रेकआउट किया है और उसका वॉल्यूम अगर देखोगे तो इंक्रीज़ हुआ है एज़ कंपेरिजन लास्ट कुछ सेशन में देख सकते हो वॉल्यूम कितना डाउन था ऑलमोस्ट एक महीने तक, लेकिन आज का जो वॉल्यूम है मतलब एक दिन पहले का उसमें इंक्रीज़ हुआ। तो मतलब किसी बड़े प्लेयर ने या किसी बड़े ब्रोकरेज हाउस ने इसको बाय किया है या किसी म्यूचुअल फंड ने भी इसको बाय किया है जो मुझे नज़र आ रहा है। तो मेरे हिसाब से अगर आपको उसको बाय करके चलना है तो सत्तर रुपये के प्राइस में आप इसमें एंट्री कर सकते हो, ठीक है। सत्तर रुपये के प्राइस में आप इसमें एंट्री कर सकते हो। स्टॉप लॉस लगाओगे इसी कैंडल का लो जो निकल के आता है सिक्सटी फोर रुपये के आसपास, ठीक है। सिक्सटी फोर रुपये का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट क्या निकल के आते हैं मैं आपको टारगेट बता देता हूँ चार्ट के अकॉर्डिंग। चार्ट टारगेट आप नब्बे रुपये के लिए टारगेट के लिए वेट कर सकते हो, लेकिन मैं नब्बे रुपये के लिए नहीं वेट करूँगा, मैं पर्सनली वेट करूँगा इसमें जो मुझे दिखता है चार्ट के अकॉर्डिंग। तो मेरे चार्ट के अकॉर्डिंग मेरे टारगेट निकल के आते हैं, देख सकते हो ये रे। पहला टारगेट मेरा अस्सी रुपये का है इसमें और दूसरा मेरा एट्टी सेवन का है मेरा इसमें, ठीक है। तो मैं पहले अस्सी रुपये के आसपास कुछ प्रॉफिट बुकिंग करूँगा, उसके बाद एट्टी सेवन में करूँगा और उसके बाद अगर Stock एटी एट और नब्बे रुपये की एक रेंज है जो उसका ऑल टाइम हाई है, फिफ्टी टू वीक हाई है, अगर ये एटी एट के ऊपर अच्छी क्लोजिंग दे देता है एक अच्छी क्लोजिंग वॉल्यूम के साथ अपलोज, फिर मैं उस फिर मैं वेट करूँगा एक सौ पाँच रुपये के टारगेट के लिए, ठीक है। अगर ये इसके ऊपर क्लोजिंग कर देता है तो मैं वेट करूँगा एक सौ पाँच रुपये के टारगेट के लिए, ठीक है। मेरा फाइनल टारगेट इसमें एक सौ पाँच रुपये सौ रुपये के आसपास है। सो आप बोल सकते हो कि सत्तर रुपये की यहाँ पर अगर हम बाय कर रहे हैं तो हमें यहाँ से ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट की return दिख रही है, मतलब तीस से चालीस परसेंट की return दिख रही है कि नेक्स्ट टू मंथ में आ सकती है, ठीक है, नेक्स्ट टू मंथ में। लेकिन आपको स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा, जो स्टॉप लॉस मैंने बताया है स्टॉप लॉस को फॉलो पक्का करना, ठीक है। अगर स्टॉप लॉस आपका हिट हो जाता है एक बार सिक्सटी फोर का तो डेफिनेटली आप दोबारा एंट्री करना सत्तर रुपये के आसपास। और तो अंत में ये बोलूँगा कि भाई टेक्निकल बहुत बढ़िया साउंड कर रहे हैं, फंडामेंटल बहुत बढ़िया साउंड कर रहे हैं, डेफिनेटली आपको उसको बाय करके चलना चाहिए और नेक्स्ट क्वार्टर इसका प्रॉफिटेबल हो सकता है, ठीक है। तो डेफिनेटली इसको आप बाय कर सकते हो, ठीक है। पसंद आएगा डेफिनेटली लाइक करके जाना, शेयर करके जाना, कुछ ऐसे और वीडियोस बनाने नीचे कमेंट करो, डेफिनेटली नेक्स्ट वीडियो में ऐड कर दूंगा। और अगर आपका कुछ भी सुझाव है तो नीचे कमेंट करो, डेफिनेटली रिप्लाई करेंगे। चलो है, चलो बाय।